दुर्गाष्टमी की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस सोशल मीडिया परिवार में आप सभी का स्वागत करती हूँ। इस वर्ष अष्टमी तिथि को लेकर बहुत सारा कंफ्यूजन क्रिएट हो गया है, क्योंकि इस साल अष्टमी और नवमी तिथि एक ही दिन आ रही है। अब किस दिन अष्टमी मनाएं, 10 तारीख को अष्टमी मनाएं या 11 तारीख को मनाएं, क्योंकि ये तिथि 10 अक्टूबर को प्रारंभ हो रही है। दोपहर बारह बजकर इकतीस मिनट पर अष्टमी तिथि प्रारंभ हो रही है और ये तिथि समाप्त हो रही है 11 अक्टूबर को बारह बजकर छह मिनट तक रहने वाली है। उसके बाद में नवमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। तो क्या अब 10 तारीख को अष्टमी तिथि मनानी चाहिए या 11 तारीख को अष्टमी तिथि मनानी चाहिए? ये बहुत कंफ्यूजन की स्थिति इस बार देखने को आ रही है। तो मैं आपका कंफ्यूजन, ये डाउट क्लियर कर लेती हूँ कि शास्त्र सम्मत यानी शास्त्र के अनुसार सप्तमी से युक्त जो अष्टमी तिथि होती है वो ग्राह नहीं होती है, यानी उसे एक्सेप्ट नहीं किया जाता। जबकि नवमी युक्त अष्टमी तिथि होती है तो वो ग्राह होती है। इसीलिए अष्टमी में सप्तमी का वेद वर्जित माना गया है शास्त्रों के अंदर, और नवमी से युक्त अष्टमी शुभ मानी गई है। वैसे भी जो उदया तिथि होती है उसी को ही हम शास्त्र सम्मत मानते हैं और वही तिथि पूरे दिन मानी जाती है शास्त्रों के अनुसार। इसीलिए दस, दस तारीख को प्रातः काल सूर्योदय के समय सप्तमी तिथि रहेगी, इसीलिए सप्तमी तिथि ही 10 तारीख को मानी जाएगी। और सप्तमी के साथ जो अष्टमी का मेल है वो कभी भी नहीं माना जाता, वो वैध नहीं होता है। इसीलिए 11 तारीख को अष्टमी तिथि जो बारह बजकर छह मिनट तक रहने वाली है, एक तो सूर्योदय के समय भी अष्टमी तिथि होगी तो वो शास्त्र सम्मत है, और अष्टमी के साथ जो नवमी का मेल है इसलिए उस दिन को हम दुर्गाष्टमी के रूप में मनाएंगे। I hope कि आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। इसीलिए दुर्गाष्टमी का पर्व आपको 11 तारीख को मनाना चाहिए। इस दिन आप कन्या पूजन करें, कन्याओं को भोजन कराएं और उन्हें दान दक्षिणा जरूर भेंट करें। चलिए, ये तो डाउट मैंने आपका क्लियर कर लिया। अब बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं आज के पंचांग पर। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, 11 अक्टूबर शुक्रवार का दिन है। अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि आज है, जो कि दोपहर बारह बजकर छह मिनट तक रहेगी। उसके बाद नवमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि 12 अक्टूबर को प्रातः काल पाँच बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद श्रवण नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज मकर राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। सुकर्म योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड सुबह सात बज के तीस मिनट से नौ बजे तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय सुबह दस बज के तीस मिनट से दोपहर बारह बजे तक रहेगा। दिशाशूल आज पश्चिम दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो जौ खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं आज के दैनिक राशिफल पर। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि शनि, राहु, केतु से अगर आप परेशान हैं तो आपको दुर्गाष्टमी के दिन क्या उपाय करने चाहिए। तो इन उपायों को जानने के लिए वीडियो के अंत तक आप मेरे साथ बने रहिए। अब शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन किसी भी कार्य को अन्यथा ना लें, हर कार्य को टाइम टू टाइम आपको डिवोशन से पूरा करना पड़ेगा। आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। पिता का मार्गदर्शन किसी कार्य के अटकाव की स्थितियां आने पर आपको जरूर मिलेगा और वो अटकाव की स्थितियां समाप्त हो जाएगी। दुर्गाष्टमी पर मां दुर्गा को सिंदूर अर्पित करें और छोटी बच्चियों को उपहार आदि प्रदान करें। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही भाग्यवर्धक रहेगा। कार्य आपके फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन जो भी कार्य करेंगे उसमें आपका डिवोशन देखने लायक रहेगा। जॉब स्विच करने के योग बनेंगे और आज के दिन जो युवक युवतियां हायर एजुकेशन से जुड़ी हुई पढ़ाई कर रहे हैं उनको लक्ष्य प्राप्ति में आसानी होगी। दुर्गाष्टमी के दिन आप विवाहित महिलाओं को श्रद्धापूर्वक भोजन कराएं, श्रृंगार आदि से जुड़ी हुई वस्तुएं उपहार में दें। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन कोई भी कार्य जल्दबाजी में न करें। सोच समझकर किए गए कार्यों का परिणाम आपके लिए डेफिनेटली बहुत ही अच्छा होने वाला है। आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। खुद खड़े रहकर जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। आपको विधि पूर्वक माँ दुर्गा की पूजा आराधना करनी चाहिए, उनके बीज मंत्रों का जाप करें। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं कर्क राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन बिना सोचे समझे जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन लेने से बचें। आपको अपने लाइफ पार्टनर का सहयोग मिलेगा, कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन जो भी कार्य आप हाथ में लेंगे उसमें आपको निश्चित तौर पर सफलता प्राप्त होती हुई दिखाई देगी। व्यापार में कुछ नई योजनाओं का क्रियान्वयन करेंगे। छोटी कन्याओं को दुर्गा का स्वरूप माना गया है, अतः इस दिन छोटी कन्याओं का पूजन करें और उन्हें प्रसन्नता पूर्वक दान दक्षिणा भेंट करें। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपको जो भी कार्य करने हैं उसकी योजना जरूर बनाएं। योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों का विशेष लाभ आप जरूर प्राप्त करेंगे। गलत मित्रों की संगति से आज के दिन आपको बचना होगा, गलत आदत से भी बचना होगा ताकि आपके जीवन में कोई अनहोनी न हो। माँ दुर्गा का माँ दुर्गा को लाल पुष्प अति प्रिय है, अतः दुर्गाष्टमी पर लाल पुष्प चढ़ाने से ग्रहों की अशुभता दूर होती है। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन पढ़ाई से संबंधित समस्याओं को दूर करेगा। स्टूडेंट का सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, संतान की तरफ से शुभ समाचार मिलेंगे। कला के क्षेत्र में आप आज के दिन अचानक से प्रसिद्धि हासिल करेंगे। अष्टमी के दिन माँ दुर्गा की प्रिय चीजों को भोग लगाएं, श्रृंगार का सामान भेंट करें। ऐसा करने से ग्रहों की अशुभता दूर होगी। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे ही भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आर्थिक समस्याएं थोड़ी सी बढ़ सकती है। अपने बजट को देखकर चलें। माँ के साथ वाद विवाद और बहस बिल्कुल भी ना करें। वर्क प्लेस पर भी आपको कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, पर सेल्फ कॉन्फिडेंस को बनाए रखना है। दुर्गा अष्टमी पर माँ दुर्गा का आशीर्वाद प्राप्त करने के साथ साथ गणेश जी की कृपा प्राप्त करने का प्रयास करें। इससे ग्रहों की शुभता में वृद्धि होगी। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपकी इनर स्ट्रेंथ बढ़ेगी। आपके कार्य फटाफट से होंगे, यात्राएं सुखद रहेगी। आज के दिन योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों का भी विशेष लाभ प्राप्त होगा। आपको इस दिन इन ग्रहों की अशुभता को दूर करने के लिए दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं धनु राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी बड़ा निर्णय लेने से बचें। किसी भी कार्य को करने से पहले उसकी योजना बनाना बेहद आवश्यक है। उस कार्य की योजना जरूर बना लें। आज के दिन जो भी कार्य करें उसमें आपको धन प्राप्ति के प्रबल योग बनते हुए दिखाई देंगे। इस दिन आपको वृद्ध महिलाओं की सेवा करनी चाहिए और उन्हें उपहार और भोजन प्रदान करें। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन आपकी खुद की राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन कोई भी कार्य जल्दबाजी में ना करें। आज के दिन सोच समझकर किए गए कार्यों का विशेष लाभ आपको प्राप्त होगा। योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों से आप अपनी दृढ़ता को बढ़ाएंगे। सामाजिक मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी। आध्यात्मिक कार्यों में आज आपका मन अधिक लगेगा। दुर्गा अष्टमी पर माँ दुर्गा की पूजा के दौरान अपने घर में हवन करें। ऐसा करने से नवग्रहों की शांति होगी। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी कार्य न करें। खर्चों की स्थितियां अनर्गल न बढ़े, इसका विशेष रूप से ध्यान रखें। आज के दिन वर्क प्लेस पर भी किसी के साथ बहस या लड़ाई न करें। आज के दिन केवल ईमानदारी के रास्ते पर चलते हुए अपने कार्यों को पूरा करें। दुर्गाष्टमी पर मां दुर्गा की विधि पूर्वक पूजा करें। महिलाओं को श्रृंगार का सामान भेंट करें। इस दिन छोटी बच्चियों को भी उपहार दें। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपको अच्छे लाभ की परिस्थितियां दिखाएगा। आज के दिन आपके कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी। दुर्गाष्टमी पर मां दुर्गा का व्रत रखें और हवन आदि से मां को प्रसन्न करें। इस दिन पूजा में लाल कनेर के पुष्प चढ़ाने चाहिए। इससे ग्रहों की अशुभता दूर होगी। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा पांच। तो ये है 11 अक्टूबर शुक्रवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्पदोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।